कि अगर मैं फिजिक्स की बात करूँ फिजिक्स का जो मेरा में स्ट्राटेजी था वह यह था कि कंसेप्स को अच्छे से समझना क्योंकि क्वेस्टन्स बहुत अलग-अलग टाइप के हो सकते थे कोशिश हमें साहिए कि सारे टाइप के कुशिशन्स मेरे कवर हो जाए लेकिन यह भी था कि अगर कोई निया टाइप के क्वेशन्स आजाए तो भी मैं उसे फेस कर सकूँ फिजिक्स में दो पार्ट होते हैं तो अगर हमें और अच्छे तरीके से थियोरी को समझना है फिजिक्स के तो हम लेगिन उसके जो नुमेरिकल से वो सिर्फ में आते थे अब बंद हो चुगा तो उसके नुमेरिकल करने के कोई ज़रत नहीं और उसके अलवा क्वेशन प्रैक्टिस जो नुमेरिकल बेस जो क्वेशन होते हैं उनके लिए मैं यही रेकॉमेंड करूंगा कि आप प्रिवियस इसके तो उसके क्वेशन से कर लिजिए और उसके अलवा जो भी आपका कोचिंग है जुआ हूँ हों चैया काश हो यह कोई और हो ओनके कोचिंग के अच्छे से जो क्वेशन दिये हुआ हुआ वह सब अच्छे से कर लिए हर एक टॉपिक पर कुएशन करना इंपोर्टन है कुभी question अब जैसे जैसे नीट का वेपर इजी होते जा रहा है वैसे questions कहीं से भी आ सकते हैं मेंली अब focus theory वाले part के questions पे भी shift हो रहा है और मेंली जो 12th की NCRT है physics में वो और ज्यादा important है मेरे ही सबसे इसलिए मैंने 11th की NCRT को बस reading जैसा पड़ा था और जबकि 12th की NCRT जो board में भी हमारे काम आती है तो इसलिए मैंने उसको अच्छे से याद भी किया था और जो important points है उनको मैंने समझा भी और NCRT के कुछ lines थे जहां से direct questions बन सकते थे उसलिए मैंने अच्छे से पड़ा था और सबसे कम टाइम में फिजिक्स ही पॉड़ता था फिजिक्स जो मेरा strong part इसलिए मैं उस पर जादा ध्यान नहीं देता था और सबसे कम टाइम मेरा physics में जादा था और इसके अलावा हम एलन में SRG जो ग्रूप है वहां पर extra physics का materials मिलते थे जो की बहुत high level के थे जिससे में हम जेए मेंस यह एडवांस के questions भी solve कर सके उनको भी में करते हैं